आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Nothing Phone 2A Plus Android Mobile Phone में आप अपने Mobile Phone से fingerprint lock को आपना remove कैसे कर सकते हैं यानि कि fingerprint lock को आप कैसे हटा सकते हैं अपने phone से आज के इस वीडियो में हम आपको detail में जानकारी देने वालों तो चलिए वीडियो का में start करते हैं सबसे पहले Mobile Phone का setting का page open करना है इसमें आपको नीचे आना है यहापर आपको यह security and privacy का यह option टैप करना है अब इस page में नीचे की साइड device unlock का यह option टैप करना है अब यहापर आपको नीचे fingerprint का यह option select करना है अब यहापर Mobile Phone का screen lock एंटर करना इसके बाद आपको right click करना है तो आपको अगले page में fingerprint के इस page में finger 1, finger 2, finger 3 इस तरीक से आपको जितने भी आपने fingerprint lock लगा रहे हैं वो सभी आपको यहापर दिखाई देंगे तो यह finger के सामने जो delete का icon है delete पर टैप करना है तो आपको यह page आएगा इसमें आपको yes remove का यह option ट delete हो चुका है तो इस तरीक से आप अपने phone से fingerprint lock को इस तरीक से remove कर सकते हैं यहाटा सकते हैं ठीक है